Module 124 cross cultural psychology में हम इमोशंस की बात कर रहे हैं। तो चलें देखते हैं कि Culture, Emotion और Emotion का इजहार किस तरह आपस में मिला जुला है। इसमें कुछ अहम सवालात हैं। कोर Emotion सिस्टम जो कहा रिसर्चर्स ने, वो कहाँ बेस्ड है? तो वो हमने डिस्कस किया कि वो जो ब्रेन है वो उसमें बेस्ड है, लेकिन उसके अंदर बहुत सी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं। आ, हमारे ब्रेन के मुख्तलिफ एरियाज़ इन्वॉल्व होते हैं, मेमोरी के एरियाज़, सुनने के एरियाज़, सूंघने के एरियाज़, आवाज़ों के एरियाज़, उनको स्टोर जो की होती हैं बातें पुरानी वो और जो नई बातें, तो वो कोर Emotion सिस्टम जो है वो ब्लड से भी रिलेटेड है, क्योंकि हमें जब गुस्सा आता है या खौफ होता है तो ब्लड नुचड़ जाता है। हमेशा कहते नहीं कि उसका चेहरा जर्द हो गया, और जब हम कहते हैं चेहरा सुर्ख हो गया, इसका मतलब है ब्लड का जो सिस्टम है, सांस तेज़ हो गई। तो ये जो कोर इमोशनल सिस्टम है, आंखों की पुतलियाँ, चेहरे का रंग, स्किन का कलर, इस सब में ब्लड, ब्रीदिंग, लंग्स, मसल्स और उसके अलावा ब्रेन के एरियाज, तो इसका मतलब है कि ये जो कोर इमोशनल सिस्टम है वो बायोलॉजिकली बेस्ड है, वो इस तरह बेस्ड है। अब ये बताएं कि फिर Culture का फ़र्क क्या है? ये एक अहम सवाल है। इमोशंस यूनिवर्सल हैं, लेकिन इमोशंस या Expression में कल्चरल फ़र्क है। मसलन अगर कोई जापानीज़ बच्चा घर आता है, चाइनीज़ ख़ास तौर पे, और अपनी माँ को कहता है कि आज मुझे बड़ा गुस्सा आया, मैं लड़ पड़ा, तो उसकी माँ कहती है तुमने मेरा नाम डबो दिया, तुमने मेरा चेहरा दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। नाउ ये रिसर्च है चाइनीज़ मदर्स के ऊपर, मैं अपनी तरफ से नहीं बोल रही। अमेरिकन बच्चा घर आता है और कहता है मुझे आज इतना दबा के गुस्सा आया, मैंने दो लगाई किसी को, तो उसकी माँ कहती है शाबाश मेरे बेटे, ज़्यादा किया करो। तो ये Expression के ऊपर कल्चरल डिफरेंस हो सकता है, महसूस करने के ऊपर नहीं हो सकता। कुछ ही ख़ास माहौल में कोई चीज़ महसूस भी करें तो बतानी नहीं है, शो नहीं करनी फेस से, ये चीज़ें कल्चरली कुछ बेस्ड हो सकती हैं। वुमेन, मेन एंड Emotion, तो ये बात मुझे उस तरफ ले आई है कि क्या गुस्से के, मोहब्बत के, आ, उदासी के जज्बात मर्द और औरत को एक ही तरह उनका Culture कहता है। तो मैं दो बातों का जिक्र इसमें करूँगी। लड़के रोते नहीं, इसका मतलब है एक फ्रेज़ है जो एक ऐड में भी चल रहा था, हम जब उनको ये कहते हैं लेकिन रोना तो नेचुरल है।
इवन आपका टर्किश ड्रामे का गाजी हीरो जो है उसका भी आंसू टपका है जब उसने ना चाहते हुए एक तीर मारा है अपने चचा को जो गद्दार था, या उसको किसी और चीज़ से तकलीफ़ हुई या किसी की शहादत से। तो ये आंसू अल्लाह ने आप में डाले हैं, चाहे आप मर्द हो या औरत हो। तो उनको लेकिन कहाँ रोकना है, तो कहा जाता है कि मर्दों को सैडनेस की इतनी तरबियत नहीं दी जाती ज़्यादातर कल्चर्स, और ज़्यादातर कल्चर्स में उन्हें बहादुरी या गुस्से की इजाज़त दी जाती है, गुस्से की इजाज़त दी जाती है और उसका लाइसेंस है उनके पास। लड़कियों को कुछ कल्चर्स में कहा जाता है कि आप अपना गुस्सा इतना शो ना करें, अच्छा नहीं लगता। तो ये मेन विमेन एंड इमोशंस के एक्सप्रेशन में कुछ कल्चर्स कुछ अपनी तरह के रूल्स या अनसेड गाइडलाइंस देते हैं, जिसके हिसाब से वहाँ के मर्द, औरत, बच्चे, लड़के, लड़कियाँ अपने जज्बात को उसके हिसाब से ट्यून करना सीख लेते हैं। तो ये जिस चीज़ का मैंने जिक्र किया है इसे Emotion रेगुलेशन, इमोशंस को रेगुलेट करना। अब मैटसुमोटो और हुआंग, तो ज़ाहिर दोनों नाम आपको चाइनीज़ और जापानीज़ लग रहे हैं। इन्होंने वो Emotion के जो फेसेस हैं उस पर स्टडी शुरू की थी और कहा था कि ये यूनिवर्सल होते हैं, ठीक है। इन्होंने उसके बाद क्या किया कि जो ये देखने की ज़रूरत है कि ये यूनिवर्सल होना आता कहाँ से, क्या हम दूसरे को मुस्कुराते देख के मुस्कुराना सीखते हैं, हम उदासी किसी के चेहरे पे देख के उदास होना सीखते हैं। उन्होंने कहा इसको साबित करने का एक ही तरीका है, जिन लोगों की आंखें नहीं हैं उनको खुशी के हालत में देखो, जिनकी आंखें नहीं हैं उनको गम की या उदासी या मायूसी या किसी बात पे आ, उनको डिसअपॉइंटमेंट हुई है तो उसमें देखो कि सैड वो कब होते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि इसका ताल्लुक देख के सीखने से है या ये इंसान के अंदर पैदाइश के साथ ही नेचुरल इमोशंस है। तकरीबन नियर परफेक्ट कंकॉर्डेंस यानी हम आहंगी थी एक्सप्रेशंस में ब्लाइंड लोगों के और साइटेड लोगों के जिनकी आंखें थी। ये तस्वीरें काफ़ी कॉपीराइटेड हैं इन द सेंस कि ये आपको रिसर्च की बुक में मिलती हैं, इसलिए मैंने बहुत एहतियात से इस्तेमाल किए हैं, लेकिन ये स्टडी ओपनली अवेलेबल है। इन्होंने ये किया कि जो खिलाड़ी थे, एथलीट्स थे, उनमें जिसका ख्याल था कि वो मेडल जीतेगा और उसने नहीं जीता, और जिसका ख्याल जिसने जीता उनके चेहरे के एक्सप्रेशन देखे, तो जिन्होंने नहीं जीता उनमें जो आंखों के बगैर थे वो लेफ़्ट पे हैं और जो आंखों के साथ थे वो राइट पे हैं, और आप बिल्कुल एक जैसे इमोशंस मिलते हैं। इसी तरह उन्होंने ये भी देखा।
कि अगर वो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उनको गोल्ड मिलेगा और उसके बजाय उन्हें ब्रॉन्ज मिला तो उनको कुछ डिसअपॉइंटमेंट हुई, उससे कम मिला। तो जब न्यूज़ ऑफ विनिंग मिली तो क्या Expression थे? ये नीचे जो दो लोग हैं इनमें लेफ्ट वाले और राइट वाले आपको नज़र आ रहा होगा, तो आप कभी जज नहीं कर सकते क्योंकि Expression न्यूज़ सुनने के बाद एक ही जैसे। इन्होंने एक और काम किया कि पहले तो पता चला कि जी फलां फर्स्ट आया, लेकिन जब वो पोडियम पे गए और उन्होंने मेडल्स लिए तो यहाँ भी आपको ब्लाइंड और आंखों वाले दोनों के नज़र आ रहे हैं। There is no difference in the smiles. इन्होंने स्माइल्स ही कैप्चर की थी और उसको स्टडी किया था between those who have eyes and those who do not have eyes. इससे इन्होंने कंक्लूजन ये निकाली है कि ये इमोशंस का Expression, जिस चीज़ से आपने खुश होना है और जिस चीज़ से उदास होना है, वो नेचुरली उनके अंदर मौजूद है। उन्होंने किसी की शक्लें देख के ये नहीं सीखा।